नमस्कार, मैं हूं जानिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के प्रदेश अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi की हत्या के बाद से करणी सेना के कार्यकर्ता पूरे राजस्थान में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। राज्य के अलग-अलग क्षेत्र में विरोध प्रदर्शन पूरे जोर पर है। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के संस्थापक sukhdev singh gogamedi की मंगलवार 5 दिसंबर दोपहर करीब 1:30 बजे गोली मारकर हत्या कर दी गई। जयपुर के श्याम नगर स्थित अपने ऑफिस में गोगामेड़ी अपने दो सुरक्षा कर्मियों के साथ मौजूद थे। दोपहर करीब 1:30 बजे तीन व्यक्ति गोगामेड़ी के ऑफिस पहुंचे। करीब 10 मिनट तक बातचीत के बाद तीनों व्यक्तियों ने अचानक ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। कुल 17 राउंड फायरिंग हुई, जिसमें 4 गोलियां sukhdev singh gogamedi को लगी। उन्हें घायल हालत में मानसरोवर स्थित मेट्रोमास अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। हमले के दौरान सुरक्षा गार्ड की भी गोली लगने से मौत हो गई, तो वहीं एक हमलावर की भी मौ-, गोली लगने से मौत हो गई। इस घटना से बौखलाए प्रदर्शनकारियों की मांग है कि जल्द से जल्द अपराधियों को पकड़, पकड़ लिया जाए और उन्हें फांसी पर लटका दिया जाए। पूरा राजस्थान इस घटना से उबल रहा है। कई जगह दुकानें व निजी स्कूल तक बंद कर दिए गए हैं। प्रदर्शनकारियों ने आगरा हाईवे को जाम कर दिया और किसी वाहन को अंदर भी नहीं आने दे रहे। इस हत्याकांड को लेकर मुख्य सचिव ने हाई लेवल बैठक बुलाई है। पुलिस पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। वहीं उदयपुर में प्रदर्शनकारियों ने कलेक्ट्रेट पर पथराव किया। बड़ी संख्या में पहुंचे लोगों ने पहले शांतिपूर्वक प्रदर्शन किया, फिर अचानक भीड़ आक्रोशित हो गई। पुलिस उन्हें समझाने की कोशिश में जुटी है। पुलिस पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। दोनों शूटर्स रोहित राठौड़ और नितिन फौजी को अरेस्ट कर लिया गया है। जानकारी के अनुसार लॉरेंस बिश्नोई की करीबी रोहित गोदारा पर हत्याकांड की साजिश रचने का आरोप है। बता दें कि sukhdev singh gogamedi राजस्थान में राजपूतों के नेता थे। राजपूतों में उनका बड़ा सम्मान था और युवाओं के पसंदीदा थे वे। वे लंबे समय तक राष्ट्रीय करणी सेना से जुड़े रहे थे। बाद में करणी सेना में कुछ विवाद होने के बाद गोगामेड़ी ने राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के नाम से अपना अलग संगठन बना लिया था। तब से ही वह इस संगठन के अध्यक्ष थे। sukhdev singh gogamedi ने दो बार बसपा से चुनाव भी लड़ा था। साल 2018 में गोगामेड़ी ने भाजपा से टिकट भी मांगी थी, लेकिन भाजपा ने उन्हें टिकट नहीं दिया था। sukhdev singh gogamedi देश में सबसे पहले तब चर्चा में आए थे जब उन्होंने बॉलीवुड फिल्म पद्मावत की शूटिंग के दौरान फिल्म के डायरेक्टर संजय लीला भंसाली को थप्पड़ जड़ दिया था।
साल 2017 में पद्मावती फ़िल्म की जयगढ़ में शूटिंग चल रही थी, तब गोगामेड़ी ने पद्मावती फ़िल्म का जमकर विरोध किया था। इस दौरान फ़िल्म का विरोध करते हुए राजपूत करणी सेना के सदस्यों ने सेट पर तोड़फोड़ भी मचाई थी और भंसाली पर हमला भी किया था, जिसके बाद आखिरकार निर्माताओं ने फ़िल्म का नाम बदलकर पद्मावत कर दिया। इसके बाद गैंगस्टर आनंदपाल एनकाउंटर केस के बाद राजस्थान में हुए प्रदर्शनों में भी गोगामेड़ी की खूब चर्चा हुई थी। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।